नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है नमन, आप देख रहे हैं androwide बिल्लू। मैंने क्या छुपाया है पीछे,
तुमने कुछ तो छिपाई है, अच्छी चीज है।
क्या चीज़ बताओ बताओ बताओ
बताओ, ये है vivo v23।
vivo का क्या बताओ। एग्जैक्टली सही जवाब, आप जीत गए हैं तीन करोड़ रुपए।
ए हट जाओ। <laughs> अब ज्यादा हो रहा है तुम्हारा।
अच्छा ये वाला फ़ोन तुम ले लेना, ठीक?
हाँ ये तो मैं ले भी लूंगी।
ठीक है, तुमको vivo फ़ोन वैसे पसंद आते हैं।
हाँ मुझे तो पसंद, बहुत ज्यादा पसंद आते हैं।
<laughs> तो ये है vivo v23 V23। इसकी विशेष बात क्या है video में बताएंगे आपको, किंतु पहले डिब्बे से निकाल तो लें भाई साहब, तब तो बताएंगे ना। एक काम करिए, तब तक आप सब्सक्राइब कर लीजिए,
और video को लाइक भी कर दीजिए।
हाँ video को लाइक भी कर दीजिए। देखो लड़की बोल रही ना, लाइक करिए। vivo v23 5g हमारे पास बारह जी बी रैम और दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज वाला फ़ोन है। फाइव जी के कितने बैंड हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बैंड है भाई। सनशाइन गोल्ड है भाई, जो रंग बदलता है। अभी ये भी देखेंगे बिल्लू, मजा आएगी।
ठीक है।
ये लो भाई साहब, सबसे ऊपर फोन है रखा है भाई साहब। अरे भाई <laughs> प्यार से निकालना है। ओ ओ ओ भाई आराम से। ए ये मेटल है भाई, ये वाला, और एकदम फ्लैट।
वाह,
ओ भाई साहब लग कमाल रहा है। पीछे ग्लास है रंग बदलने वाला। ये ठंडा है ना कितना, <laughs> एकदम ठंडा है भाई।
मेटल है ना इसलिए।
मैट फिनिश है भाई पीछे इसमें, एजी मैट ग्लास नॉच है, लेकिन पता है तुम्हें।
कोई बात नहीं। नॉच तो जिस फोन से video बन रहा है उस पर भी वो भी बड़ी।
<laughs> इसको रखते हैं साइड में। एक टीपीयू सिलिकॉन केस मिल जाता है इसमें, कुछ पुस्तकें हैं, 44 वॉट का अडाप्टर है, ये टाइप सी केबल। भाई साहब ये कुछ ही ब्रांड बचे हैं जिसमें कि आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है।
हेडफोन जैक भी है क्या?
हेडफोन जैक नहीं भाई इसमें ना, हेडफोन जैक नहीं है।
नहीं है तो फिर ये क्यों दिया है?
अरे आप रुकिए तो, ये है ना साथ में, ये अडाप्टर भी दिया हुआ है ना इसके साथ। ये देखिए ये वाला अडाप्टर मिल जाता है आपको। सिम निकालने वाला यंत्र, पूरा भरा पूरा परिवार है इसमें, मतलब सब कुछ है डिब्बे के अंदर। बिल्कुल सही बताओ कैसा लग रहा है भाई ये?
मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। इस पर बिल्ड बहुत अच्छी है।
थोड़ा हैंडी भी है, मतलब इसकी स्क्रीन साइज मतलब बहुत बड़ी नहीं है, फ्लैट एजेस के साथ मतलब स्क्रीन साइज भी ठीक है, तो सही लग रहा है ओवरऑल। तो देखिए परफॉर्मेंस सेंट्रिक तो कई स्मार्टफोन्स हैं तीस हजार रुपए के मूल्य श्रेणी में। वन प्लस नॉर्ड टू है, आईक्यू सेवन है, मी इलेवन एक्स है, पोको एफ थ्री जी टी है और रियलमी के भी कुछ स्मार्टफोन्स हैं, परंतु ये vivo v23 उनसे थोड़ा सा भिन्न अर्थात अलग है। अभी बताता हूँ कैसे। सर्वप्रथम बात करेंगे भाई इसके फीचर्स के बारे में। तो सिक्स पॉइंट फोर फोर इंचेस की एक full H D plus AMOLED display मिल जाती है, नाइनटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, मीडियाटेक का डायमेंसिटी 920 चिपसेट दिया गया है, ये एक फाइव जी चिपसेट है, बयालीस सौ एम एच की बैटरी मिल जाती है, चौवालीस वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है, 64 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर है, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड, उसके बाद 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर। अब मैं आशा करता हूं कि भाई 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर देना ब्रांड कम करें। फ्रंट में 50 मेगापिक्सल का सेंसर है, साथ में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है। इमेज में आपको अभी दिखाऊंगा क्योंकि ये वाला फोन ना सेल्फी प्रेमियों के लिए विशेष करके बनाता है vivo. funtouch os 12 मिल जाता है, साथ में एंड्रॉइड 12 का सपोर्ट मिलता है, सिंगल स्पीकर मिलता है इसमें। बिल्कुल इसका वजन जांच ले क्या एक बार, कितना वेट है, 181 ग्राम्स का है भाई।
ना
ये V23 Pro है, ये 173 ग्राम का है, थोड़ा सा पतला और हल्का है ये। इस वाले में क्या है, धातु का फ्रेम लगा हुआ है ना, सात दशमलव तीन नौ एम एम की थिकनेस है इस वाले फोन की। vivo V23 Pro की video भी बहुत जल्द आपको मिलेगी चैनल पे, तो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। फ्लैट एजेस के साथ यहाँ पे मेटल फ्रेम दिया गया है और बैक का भी जो डिजाइन है काफी फ्रेश लग रहा है, काफी ताजा ताजा लग रहा है। कैमरा मॉड्यूल देखने में अच्छा लगता है। बिल्लू तुम्हें कैसा लगता है?
मुझे अच्छा लग रहा है।
मुझे तो ओवरऑल बहुत अच्छा लग रहा है। पिछले वाली जो जनरेशन थी vivo की वी सीरीज की, उसकी तुलना में अच्छा लग रहा है ये वाला ज्यादा। और इसका जो बैक है वो भाई रंग बदलने वाला है। जब इसमें यूवी रेज पड़ती हैं तो ये गोल्ड से ऑलमोस्ट ग्रीन हो जाता है। मतलब कुछ लोगों को ये चीज भी अच्छी लग सकती है। आपके लिए ये चीज कितनी मैटर करती है वो आप टिप्पणी के माध्यम से बता सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग मैंने सुना है कि भाई बैक कवर यूज करते ही हैं फोन में, किंतु हाँ इसमें रंग बदलने वाला जो सीन है भाई काफी ज्यादा जादुई लगता है। हाँ बिल्लू?
हाँ।
<laughs> सही लगता है यार। सारे फोन मतलब ऐसे ही लॉन्च किए जा रहे हैं तो कुछ एक अलग सी चीज लेके आ, थोड़ा इंटरेस्टिंग लगता है भाई, नो डाउट।
हाँ, कुछ अलग सा आया तो अच्छा लगा।
और ये रंग बदलने वाला सीन V23 Pro में भी है। हाँ, जो इसका काला वाला वेरिएंट है, ब्लैक कलर वाला, उसमें आपको ये वाला फीचर नहीं मिलेगा। अब vivo का वी सीरीज का स्मार्टफोन है भाई, कैमरा की बात अवश्य होगी, लेकिन कैमरा की बात करने से पहले मैं आपसे एक चीज बताना चाहूंगा। ये वाला फोन बेस वेरिएंट जो इसका है छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ आता है और इसको जो लॉन्च किया गया है उनतीस हजार नौ सौ नब्बे या हाँ तीस हजार रुपए के आसपास लॉन्च किया गया है बेस वेरिएंट को। किंतु ये वाला फोन ऑफलाइन और ऑनलाइन सब जगह डिस्काउंट में आपको और कम में मिल सकता है। ऑफलाइन मैंने पता किया था तो छब्बीस हजार रुपए के आसपास ये वाला फोन आपको मिल सकता है। उस हिसाब से तो काफी अच्छी डील है यदि आपको कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन चाहिए तो, ऐसा मुझे लगता है। इस वाले फोन का कैमरा जैसे ही मैंने ओपन किया तो सर्वप्रथम मेरा ध्यान गया इसके कैमरा यूआई पे, इंटरफेस पे। वो काफी ज्यादा बदल चुका है पहले की तुलना में। अब क्या है कि vivo X सीरीज में अपने थोड़ा अलग यूआई देता है कैमरा के अंदर और वी सीरीज में थोड़ा सा अलग यूआई देता है। और vivo V21 तक जो कैमरा का यूआई था, इंटरफेस था, उतना ज्यादा यूजर फ्रेंडली नहीं लगता था। अल्ट्रा वाइड सेंसर में स्विच करने के लिए मल्टीपल टच करने पड़ते थे, साथ में video रेजोल्यूशन और video फ्रेम रेट को चेंज करने के लिए आपको मल्टीपल क्लिक्स करने पड़ते थे। किंतु अभी यहाँ पे यूआई के अंदर ही ये सब चीजें आपको प्रदान की गई हैं। कैमरा यूआई में इंप्रूवमेंट किया गया है। खैर अब बात करते हैं इमेजेस की। फ्रंट में 50 मेगापिक्सल का सेंसर है, साथ में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है। आई डिटेक्शन भी दिया गया है जो कि आपके फेस पे ज्यादा शार्प फोकस कर सकता है, ऐसा व्यू बोलता है भाई। और फ्रंट कैमरा में भी ऐसे दो फ्लैश लाइट दी गई है ऐसे साइड साइड में।
वो तो V21 में भी था ना।
हाँ उसमें भी था बिल्कुल। सेल्फी सेंट्रिक फोन ही रहता है भाई वी सीरीज का। कुछ चित्र खींच लेते हैं यहीं पे पोर्ट्रेट मोड में फ्रंट कैमरा से। यहाँ पे अल्ट्रा वाइड सेंसर मिल जाता है फ्रंट कैमरा में, इसके थ्रू भी आप पोर्ट्रेट मोड में इमेज ले सकते हैं, जो कि मतलब काफी अच्छी बात लगी मुझे। देख लेते हैं। यहाँ पे मॉडल नंबर पता नहीं क्यों अजीब सा दिख रहा है, जो वाटरमार्क आ रहा है ना वो मॉडल नंबर दिखा रहा है, बेसिकली फोन का नेम नहीं दिखा रहा है। ये अल्ट्रा वाइड सेंसर से ली है मैंने पोर्ट्रेट मोड में फ्रंट कैमरा से, और देख सकते हैं ओवरऑल डिटेल शार्पनेस ठीक लग रही है। कलर यहाँ पे ऐसा क्या है कि थोड़ा स्किन व्हाइट व्हाइट कर दे रहा है अल्ट्रा वाइड, लेकिन ये भाई साहब है प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल वाला। यहाँ पे देख सकते हैं कितने वाइब्रेंट कलर्स मिल रहे हैं, प्लस डिटेल्स आप देख सकते हैं एकदम लाजवाब है। मतलब यहाँ पे देख सकते हैं जूम करके आपको कहीं भी ओवर शार्पनेस वाला इशू समझ में नहीं आएगा। ये देखिए हमने रोड का माइक लगा रखा है भाई, वो भी दिख रहा है प्रॉपर। ये फ्रंट कैमरा से ही कुछ और इमेजेस हैं, देख सकते हैं काफी लाजवाब है। डिटेल्स, डायनेमिक रेंज सब कुछ अच्छा लग रहा है। डायनेमिक रेंज दिखा देता हूँ आपको आगे। ये फ्रंट कैमरा से ही कैप्चर करी थी आउटडोर्स में, देख सकते हैं। ओवरऑल फ्रंट कैमरा काफी लाजवाब है। इमेजेस देख के मतलब अच्छी लग रही हैं। आर्टिफिशियल लाइटिंग में भी इमेजेस अच्छी लग रही हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये इसी रूम के अंदर ही क्लिक करी थी मैंने। ये रेयर कैमरा से पोर्ट्रेट मोड में इमेज कैप्चर करिए। बिल्लू यहाँ पे ऐसे दिखा रही हैं कि हाँ भाई कैमरा यूज करनी, डीएसएलआर यूज करनी, यूज करना नहीं आता भाई इस लड़की को, कुछ नहीं आता तुमको, अभी सीख रहे हो तुम
आता है। आता है कि अब तो मैं सीखे हैं कब
और क्या। ये भी रेयर कैमरा से पोर्ट्रेट मोड की इमेज कैप्चर करी है। यहाँ पे भी देख सकते हैं बैकग्राउंड बोके काफी बढ़िया बना हुआ है। Edge detection, details, sharpness overall काफी अच्छी है। हालांकि आज बहुत ज्यादा कोहरा था भाई आउटडोर्स में, बट चित्र आपको काफी अच्छे मिल जाएंगे इसमें रेयर कैमरा से भी, प्राइमरी कैमरा से। ये वाली प्राइमरी कैमरा से क्लिक करी थी और ये वाली है अल्ट्रा वाइड सेंसर से। देख सकते हैं फर्क, कलर्स एंड ऑल का कुछ फर्क आपको दिख रहा होगा शायद। एक्सपोजर थोड़ा सा कम लग रहा है मुझे अल्ट्रा वाइड सेंसर में, इसमें थोड़ा सा ज्यादा ब्राइट है। ये प्राइमरी कैमरा से है, ये भी अल्ट्रा वाइड से है। यदि ये वाला फोन आपको छब्बीस हजार रुपए में मिलता है तो भाई कैमरा ओवरऑल काफी ज्यादा कमाल के हैं। अगर आपको मेरी बातों पे यकीन नहीं है तो आपके आसपास जो भी स्टोर्स हैं वहां पे जाके आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं इस वाले फोन को ऑफलाइन में। किंतु इतना कहना चाहूंगा कि कैमरा के साथ साथ और भी चीजें हैं जो कि इस वाले फोन में अच्छी दी गई हैं, जैसे कि बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। डायमेंसिटी 920 के साथ इसका जो परफॉर्मेंस है वो भी काफी अच्छा है इस मूल्य के हिसाब से। पिछले साल जो vivo V21 आया था उसको थोड़ा ज्यादा ही ब्यूटीफाई करता था ना इमेज को,
ब्यूटीफाई और इमेज को ना वाइट वाइट से कर लेता था।
हाँ ज़्यादा ही ब्यूटीफाई करता था। उसकी तुलना में भाई इस बार थोड़ा नेचुरल टोन दिया गया है स्किन को इमेज प्रोसेसिंग में। एल्गोरिथम में थोड़े बहुत बदलाव किए गए हैं, कैमरा यूआई में भी बदलाव किए गए हैं, अच्छा लग रहा है। मैक्रो इमेज तो मैंने नहीं कैप्चर करी भाई, सही बताऊँ तो वो अगली किसी video में दिखाएंगे आपको।
हाँ नहीं
और यदि आपको याद हो तो Oppo Reno 6 एक smartphone था जो कि ऑलमोस्ट ऐसे ही फीचर्स के साथ आता था, मतलब डिजाइन एंड बिल्ड काफी सिमिलर सा था, फ्लैट एजेस के साथ मेटल का फ्रेम मिलता था, बैक का डिजाइन भी ऐसा ही लगता था, डायमेंसिटी 900 दिया गया था उसमें, 90 हर्ट्ज की एमोलेड डिस्प्ले मिलती थी। बस कैमरा के मामले में जहां तक मुझे लग रहा है vivo v23 उसके मुकाबले ज्यादा बेहतर है। हाँ अभी मेरे पास Oppo Reno 6 नहीं है तो साइड बाय साइड में कंपेयर नहीं कर सकता, किंतु अगर अरेंज हुआ तो कोशिश करूंगा आपको एक फुल कंपेरिजन देने की। बाकी इस वाले फोन के साथ आप किस smartphone का कंपैरिजन चाहते हैं, कैमरा कंपैरिजन चाहते हैं, वो आप मुझे टिप्पणी के माध्यम से बता सकते हैं। और क्या आपको Vivo V23 versus V23 Pro versus X70 Pro का कैमरा कंपैरिजन देखना है?
हाँ देखना है।
देखना, तुमको साला व्यूज चाहिए, ऑडियंस से पूछ रहे हैं वो बता दें एक बार।
मुझे तो काम भी करना पड़ता है तब भी मुझे देखना है।
चलो तुम ही एडिटिंग करो भैया, अभी हम नहीं जानते कुछ, क्योंकि भैया तीन फोन का कंपैरिजन करेंगे ना तो काफी तगड़ी मेहनत लगी तुम्हारे एंड से।
ठीक है। वो तो मैं कर लूंगी।
ठीक है, तो तीनों का कैमरा कंपैरिजन भी प्लान करते हैं, आप लोग टिप्पणी के माध्यम से बता सकते हैं। करें क्या? कुछ प्री इंस्टॉल्ड एप्लीकेशंस इसमें मिलती हैं जिन्हें कि आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। हाँ, नोटिफिकेशंस भी आती हैं इसके ब्राउजर एप्लीकेशन के थ्रू, उन्हें भी आप बंद कर सकते हैं। हॉट ऐप, हॉट गेम्स भी मिल जाते हैं, उन्हें भी आप डिसेबल कर सकते हैं। ये अच्छी बात लगी कि ये एंड्रॉइड 12 पे बेस्ड है, आउट ऑफ द बॉक्स, और funtouch os 12 का सपोर्ट भी मिलता है आपको। तो ऐसे फीचर वीचर भी काफी सारे मिल जाते हैं इसमें। और vivo पिछले एक दो सालों से सॉफ्टवेयर पे थोड़ा पहले से बेहतर काम कर रहा है। अभी अपडेट की टाइमलाइन की बेटर हो चुकी है पहले की तुलना में, ऐसा मैंने एक्सपीरियंस किया है। तो मित्रों आज video में फिलहाल इतना ही। यदि आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी बढ़िया बढ़िया रील डाल रहा हूँ। और बस आज video में इतना ही, मिलते हैं अगली video में। नमस्कार।
नमस्कार।
हाँ चलो ठीक है, संस्कार आ गए भैया तुम्हारे अंदर, सही है, बढ़िया है।